मैं जान और मेरे प्यारी मामा मैं जान और मेरे प्यारे बाबा दादी मास नीट मर्यम अकर्मन भाई हमारी है प्यारी है स्वीट पैमली मैं जान और हूँ पाज साल का जानता गीत हूँ सारी ताल का अच्छी है प्यारी है हमारी फैमली मिसाली है नियारी है सारी फैमली अमी थोड़ और करीब से देख सकता हूँ क्या नहीं बेटा चेकब ऐसे ही होता है आँ तो ना बेटा अब इससे देखो जी हाँ दोना बेटा तो ये ग्लासिस आपके लिए ठीक है हाँ तो बेटा अब तुम्हें ठीक नजर आ रहा है ना बहुत शुक्री अम्मी जान डॉक्टर अंकल आपके पस इस तरह के ग्लासिस ग्रीन में हैं क्या बिल्कुल है लालालालालाला दिरुखत के पीछे कोई शक्स था दादा जान को फॉरण पता चल गया जब उन्होंने पूचा कौन है वहाँ पर जान वहाँ कैसा लग रहा हूं तुम्हें ग्लासिस लग गई क्या कैटो देखो तोना को ग्लासिस लग गई है देखो इसका भी कलर ग्रीन है तुम्हारा फेवरिट कलर अब मुझे और भी अच्छा दिखाई दे रहा है अब तो मुझसे डॉट्स में नहीं जीते लेंगे अभी शुरू करें क्या आज़ो यह रहा फिर से नंबर दस देखना मैं आज भी जीतूंगा क्या बारा पर यह भी बारा पर तीसरी बार भी बारा पर येस मुराद भाई के अलावा कोई भी बारा पर नहीं मार सका कैसे किया ग्लासिस के वज़ा से तुम्हें ग्लासिस के साथ ठीक दिखाई दे रहा है हाँ जान मुझे तो बिल्कुल ठीक दिखाई दे रहा है तुम्ह seinerzeit कि जरूरत है मुझे इनके बगेर दिखाई नहीं देता इस व Candice में इनको पना हुआ है मुझे को शॉक नहीं हूं है और दो पेर स्लाइड़ ले हम हां हम हैं हम यह यहां नहीं है और सलीम नहीं है क्या वह यहां पर्सलाइड ले नहीं पसंद नहीं करता हाहा याद आगया मेरे पास भी बिलकुल ऐसे ग्लासेज है अच्छी लगी क्या ये बहुत अच्छी लगी मुझे दोना ने डाट्स में बारा पहले शाना लगाया ओ मुराद भई को इसका पता चला नहीं शाम को बताऊंगा रुको क्या हुआ ग्लासेज उतारो फिर स्लाइड लेना वो क्यों तूटके लगना जाएं तुम्हें डॉक्टर ने तो मुझे ऐसा कुछ नहीं कहा था तो फिर क्या हुआ मगर तुम उतार के रख दो देखो मैने भी तो उतार के रखी है तुम भी वहां बेंच पर लख दो जान आचो बेटा खाना तयार है ठीक है दादी जान मैं भी आया दोस्तों मैं खाना खाने जा रहा हूं वो तुम लोग भी आओ ना मिलकर खाना खाते हैं नहीं तुम खाओ मैं भी खाओ कर राया हूं अम्मी से इजाज़त ले लो फिर आता हूं रुको अब क्या हुआ है अब क्या हुआ है पसीना खुष्खोने से पहले ग्लासेज मत पहनो क्यों नुकसान भी हो सकता है कैसा नुकसान इससे ग्लासेज धुंदले हो जाते हैं डॉक्टर ने तो इसके बाल में कुछ नहीं बताया था अगर तुम पसीना खुष्खोने से पहले मत पहनना देखो मैंने भी नहीं पहनी थोड़ी देर बात पहन लेना उस दिन तोना की ग्रीन ग्लासेज बहुत अच्छी थी तोना को भी वो ग्लासेज बहुत पसंद थी बाद में क्या हुआ वो मैं बाद में बताऊंगा अभी इस बुक में बहुत से पेजिस बाकी है ओ बारा पे बहुत खुब ये हुई ना बात मैंने भी बारा पर लगाया अब मेरी बारी है ठीक क्यों नहीं लगा सही दिखाई नहीं दे रहा वो क्यों पता नहीं लगता है ग्लासेज खराब हो गए है हाँ हो सकता है थोड़ी देर पहले तुम्हारे सामने ही तो बारा पर मारा था क्या हुआ करीम मैं गिर गया हां टांग बहुत दर्द हो रही है ग्लासे से भी ठीक नजर नहीं आ रहा शायद पसीने पेहन लिए इसलिए तो नहीं हो रहा है कुल पसीना साफ कर लिया था मगर फिर भी मैं नीचे गिर गया ठीक से दिखाई भी नहीं दे रहा मुझे तु अब खराब हुई अब भी मिल गया क्या मिल गया चलो तोना के पास जाकर बताता हूं तुम दोनों को दुन्दला दिखाई दे रहा है क्या हां बिलकुल वो क्यूं क्यूंके मेरे ग्लासेस खराब हो गए है नहीं तो फिर आइस खराब हो गी है नहीं तो फिर क्या हुआ है तुम दुनों ग्लासिस तो अतारो जरा अब तुम अपनी ग्लासिस तबदील करो अब अपनी अपनी ग्लासिस आंखों पर लगाओ अब तो साफ दिखाई दे रहा है तुम दुनों की ग्लासिस तबदील हो गई थी उस वज़ा से ठीक दिखाई नहीं दे रहा था तुमने बिल्कुल ठीक कहा, हमारी ग्लासेश चेंज हो गई थी बिल्कुल डॉक्टर ने भी मुझे ऐसे ही कहा था उस दिन तो ना और करीम की ग्लासेश तबदील हो गई थी उन्हें लग रहा था कि उनकी ग्लासेश खराब हो गई है ग्लासेश को पेचानने के लिए मैंने एक तरीका निकाला बहुत अच्छा हो गया ये तो बी वली मेरी है ये वली मेरी है इस तरह आज से उनकी ग्लासेश मेक्स नहीं होंगी बाद में क्या हुआ? वो मैं बाद में बताओंगा अब इस बुक में बहुत से पेजिस बाकी है